नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। तो जो अगस्त सितंबर के जो 2025 के इनटेक ये आठ कंट्रीज़ के ओपन हो चुके हैं। ये देखिए कि जिन्होंने अगस्त सितंबर 2025 में आ, ये जो कंट्रीज़ बोलूँगा इनकी public universities में पढ़ने के लिए जाना है विद स्पाउस या विदाउट स्पाउस, तो उनके पोर्टल अभी ओपन हो चुके हैं। तो अगर आप इनमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इमीडिएट स्टेप लेना पड़ेगा। तो मैं कंट्रीज़ के नाम बता देता हूँ। तो जो भी मैं ये कंट्रीज़ बताऊँगा इन सब कंट्रीज़ से रिलेटेड मेरी प्लेलिस्टें हैं, तो आप उन प्लेलिस्टों में जाकर उन स्पेसिफिक कंट्रीज़ की और भी फ्री ऑफ कॉस्ट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले Italy, Italy जो कि फ्री स्टडी प्रोवाइड करती हैं international students को, तो उनके पोर्टल ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं बैचलर और मास्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ पर अच्छी प्रोफाइल वाला बच्चा और साथ में IELTS पीटी होना मैंडेटरी है, तभी हम आपका <clears throat> वहाँ पर पब्लिक यूनिवर्सिटी में फ्री में एडमिशन करवा सकते हैं। France के भी पोर्टल ओपन हो चुके हैं public universities के, तो जो टिल दिसंबर तक ओपन रहेंगे। तो वहाँ की public universities की जो फ़ीस है 300 यूरो से स्टार्ट होकर तो 6000 यूरो तक की है। डिपेंड है आप कौन से प्रोग्राम कौन सी यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं। ये दो कंट्रीज़ बता दी हैं। इसके अलावा हमारे पास नॉर्डिक स्टेट्स जिनको कहते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़, तो उनके भी पोर्टल ओपन हो चुके हैं। किन बच्चों के लिए? जिन्होंने अगस्त 2025 में वहाँ की public universities में जाना है। तो Sweden से स्टार्ट करेंगे, Norway से स्टार्ट करेंगे और इवन Finland, Denmark और Iceland, these five countries के भी पोर्टल ओपन हो चुके हैं। तो यहाँ पर अप्लाई करने से पहले क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि आपका एडमिशन वहाँ की कौन सी यूनिवर्सिटी से आने के मैक्सिमम चांसेस हैं। तो जिन बच्चों के अभी तक एडमिशन्स नहीं आ पाए, जिन्होंने हमारे साथ भी रजिस्ट्रेशन करवाई हुई हैं, तो उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि जो हमने उनको सजेशंस दिए हैं, आइदर आपको आइल्स इम्प्रूव करने के लिए, जहां आपको हमने बताया कि पोर्टल ओपन होते ही हम आपका अप्लाई कर देंगे, जहां हमने उनको साथ में ये बताया कि आप साथ में सब्सटीट्यूशंस रखें अनदर कंट्रीज़ के, तो वो वाले बच्चे भी इमीडिएट एक्शन लें जो मैंने उनको एट द टाइम जब हमसे रजिस्ट्रेशन करवाते हैं सजेशंस देते हैं। तो ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में बेनिफिट ये है कि आप अपनी स्पाउस या डिपेंडेंट बच्चों के साथ वहाँ पर पढ़ने के लिए जा सकते हैं। इवन आपके वहाँ पर बच्चों की एजुकेशन फ्री है, जो डिपेंडेंट साथ में जा रहा है वो उसको फुल वर्किंग राइट है, इवन वो अपना बिजनेस भी वहाँ पर स्टार्ट कर सकता है। इवन एक कंट्री और बता, बता दूँ, Liechtenstein छोटी सी कंट्री है, तो यहाँ पर भी बच्चा अपनी इकोनॉमिकल और फ्री टाइप की स्टडी ले सकता है Liechtenstein में भी। तो जैसे मैंने Iceland बताया है, Iceland में भी एक यूनिवर्सिटी है जिसमें आपको FREE में एजुकेशन मिल सकती है या इकोनॉमिकल मिल सकती है। इकोनॉमिकल मीन्स जिसकी फ़ीस 2000 यूरो 1500 यूरो तक की हो सकती है। तो आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद मैं आपको बताऊंगा इनमें से कौन सी कंट्री में आपकी थर्टीन इयर्स ऑफ स्टडी चाहिए बैचलर एडमिशन्स के लिए, कौन सी कंट्री में आपकी बैचलर डिग्री फोर इयर्स की होनी चाहिए अगर आपने मास्टर में एडमिशन लेना है। जिनके पास बारह साल की स्टडी नहीं है या जिन बच्चों के पास फोर इयर्स की बैचलर डिग्री नहीं है तो तो भी वो बच्चे इन कंट्रीज़ में कैसे जा सकते हैं, उनको क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हम अपने क्लाइंट्स, अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर करते हैं। तो लेट ना करें, ये आठ कंट्रीज़ के पोर्टल ओपन हो चुके हैं। मैं फिर रिपीट कर दूं, इसमें France की public universities हैं, हंगरी है और आप Sweden, Finland, Denmark, Norway, Iceland और Liechtenstein, इन सब यूनिवर्सिटीज़ के पोर्टल ओपन हो चुके हैं। मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो चुकी हैं जिन बच्चों ने 2025 अगस्त सितंबर में पढ़ने के लिए जाना है। तो ये कंट्रीज़ के अलावा अभी तक हमारे पास फेब intake के लिए भी कुछ कंट्रीज़ में ऑप्शंस पड़े हुए हैं, बट प्रोफाइल आपकी कैसी है, आपकी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी क्या है, आपका स्टडी में गैप कितना है, ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद हम आपको सजेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपने इन सभी कंट्रीज से रिलेटेड और भी वीडियोस देखनी है तो मैं फिर रिपीट कर दूं, उनकी प्लेलिस्टें हैं जिनको हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाया है, वहां जाकर उनको भी आप चेक कर सकते हैं। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपके किसी भी दोस्त ने स्पेशली Schengen countries में पढ़ने के लिए जाना है तो उनको भी ये वीडियो जरूर शेयर करें। अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।